मानो तो मौज है, वरना समस्या हर रोज है। समस्या घर घर की कहानी है। आज आज घरों में समस्या आन पड़ी है। समस्या आन पड़ी है husband wife के रिश्ते में। आजकल पति पत्नी के रिश्ते में दरारें बढ़ती जा रही है। आप एक चक्कर कोर्ट कचहरी का लगा लेना, वहां पर कितने तलाक के मुकदमे आज दर्ज हो रहे हैं, कितने तलाक रोज होते हैं, तो इसके पीछे वजह क्या है? वजह है husband wife के रिश्ते में दरार पड़ जाना। इस दरार को मिटाया जा सकता है। कई बार इस दीवार को मिटाने के लिए कोशिश की जाती है घर वालों की तरफ से, और कई बार कोशिश की जाती है husband wife दोनों के द्वारा। इसी चक्कर में वो गलत आदमी पर विश्वास कर बैठते हैं। जो घर वाले हैं, चाहे ल-, चाहे लड़की पक्ष के हों, चाहे लड़के पक्ष के हों, कई बार
खुद की गलतियों से चलना सीख, मोहब्बत से सबकी झोलियां भरना सीख। खुद की गलतियों से चलना सीख, मोहब्बत से सबकी झोलियां भरना सीख। क्या रखा है पत्थरों की इस बेअसर इबादत में, असर चाहता है तो खुद की इबादत करना सीख। कैसे करें खुद की इबादत, कैसे हम लोग खुश रहे, कैसे जीवन में खुशहाली आए, आ नहीं रही खुशियां, जीवन बिल्कुल नरक बन चुका है, मानसिक समस्याओं ने घेर लिया है, हम लोग मानसिक रोगी बन चुके हैं। OCD, Phobia, depression, चिंता, तनाव, अनिद्रा, विचारों से परेशानी, किसी के बारे में नकारात्मक बुरे विचार आना जैसे सेक्सुअल थॉट्स, मरने मारने के विचार और भगवान के प्रति बुरे विचार, मन उदास रहना, आत्महत्या के विचार, बार बार हाथ धोना, चेकिंग करते रहना, बीमारी से डरते रहना आदि रोगों ने जीवन को दुभर बना दिया है। अगर आप चाहते हैं कि मानसिक रोगों का इलाज बिना दवाई के 5 से 7 दिन में बहुत ही आनंद के साथ ये रोग चला जाए तो आप आ सकते हैं Psycho Guru टीम के पास, और यह इलाज साइकोथेरेपी के साथ yoga, meditation, play therapy, dance therapy, laughter therapy, mind power और वह अन्य और भी थेरेपी द्वारा होता है। इसके साथ पर्सनल काउंसलिंग Rajenderjodhpuria के साथ पूरी Psycho Guru टीम द्वारा दी जाती है। इम्तिहान समझकर सारे गम सहा करो, इम्तिहान समझकर सारे गम सहा करो, शख्सियत महक उठेगी बस खुश रहा करो। खुशी के लिए आइए, Psycho Guru टीम आपका welcome करती है, स्वागत करती है। अपने आप को मानसिक रूप से स्वस्थ बनाइए। धन्यवाद।
कई बार जो झगड़ा सुलझाने वाले होते हैं उनका मकसद झगड़ा सुलझाना कम होता है, अपना ईगो, अपनी मुछ खुंडी रखना ज़्यादा होता है। इसी चक्कर में पिस जाते हैं दोनों लड़का और लड़की, क्योंकि ये परिवारों की शान आन बान की लड़ाई बन जाती है, अस्तित्व की लड़ाई बन जाती है, जिसमें कोर्ट कचहरी के चक्कर भी लगते हैं, पैसा भी बर्बाद होता है और कई बार लड़का लड़की दोनों विश्वास कर बैठते हैं थर्ड पर्सन पर, जो थर्ड पर्सन कैपेबल नहीं होता है झगड़ा सुलझाने के। झगड़ा अगर सुलझा देता है तो अच्छी बात है। आजकल जो कैपेबल लोग होते हैं वो होते हैं मैरिज काउंसलर या एक एक्सपर्ट काउंसलर। एक एक्सपर्ट काउंसलर से आप मिलते हैं तो वो कुछ ही दिनों में दोनों का जो दोनों के संबंधों में जो दरार आई है उसे मिटा देता है और एक दूसरे को समझने की अद्भुत शक्ति भी प्रदान करता है। तो हमेशा विश्वास करें मैरिज काउंसलर पर या जो एक्सपर्ट हैं वैवाहिक झगड़ों को सुलझाने में, तो इसमें बचत हो जाती है, आर्थिक और मानसिक ऊर्जा जो नष्ट होती है उसकी भी बचत हो जाती है, क्योंकि पैसा कितना लगा, कितना नुकसान हुआ वो तो हमें दिख जाता है, लेकिन मन की कितनी ऊर्जा खर्च हुई, कितना मन खराब हुआ, बहुत कुछ हम कर सकते थे लेकिन उस झगड़े की वजह से सब कुछ रुक जाता है, उसका तो हिसाब किताब होता ही नहीं है। इसी तरह की एक सुविधा हम शुरू कर रहे हैं अनुपम पैराडाइज की तरफ से कि husband wife के रिश्तों को कुछ ही दिनों में सुलझा दिया जाए। सुविधा Online भी रहती है और offline भी रहती है। offline में सिर्फ 5 दिन आपको इस खूबसूरत अनुपम पैराडाइज में आना होता है, जहां पर हर रोज़ क्लास लगती है दोनों हस्बैंड और वाइफ की, जिसमें एक दूसरे को समझना कैसे है, एक दूसरे की भावनाओं का आदर कैसे करना है। अगर वो रियल में प्यार करते हैं तो उसे एक्सप्रेस भी करना आना चाहिए। बहुत सारे आजकल प्रेमी युगल ऐसे हैं, जोड़े ऐसे हैं जो प्रेम तो बहुत करते हैं एक दूसरे से, लेकिन बताना आता ही नहीं है, प्रेम को एक्सप्रेस करना आता ही नहीं है। मैंने बहुत बार ऐसा देखा है कि वो झगड़ा सुलझाना चाहते हैं दोनों पति और पत्नी, लेकिन, लेकिन जब वो झगड़ा सुलझाने बैठते हैं तो झगड़ा सुलझाने के चक्कर में लड़ाई कर बैठते हैं। बहुत बार अक्सर ऐसा होता है कि दोनों का मकसद झगड़ा सुलझाना होता है, लेकिन सुलझाने के चक्कर में दोनों लड़ बैठते हैं। तब ज़रूरत पड़ती है एक्सपर्ट काउंसलर की कि वो बताता है कि झगड़े को सुलझाना कैसे है, क्या-क्या दृष्टिकोण हो सकते हैं सोचने के, क्योंकि जब गुस्सा हावी होता है, ईगो हावी होता है, तो सोचने और समझने की शक्ति पर ताला लग जाता है। हमें घटना का फिर एक ही पक्ष नजर आता है, दूसरा पक्ष तो हम देख ही नहीं पाते हैं। तो काउंसलर हमें एहसास कराता है कि इस घटना का दूसरा पक्ष भी क्या है। अगर आप जिंदगी को बचाना चाहते हैं, अपने रिश्ते को बचाना चाहते हैं, Online ट्रीटमेंट ले सकते हैं और offline ट्रीटमेंट के लिए 5 दिन खुद के लिए निकाल सकते हैं। आप अगर 5 दिन निकालते हैं, हम वादा करते हैं कि 5 दिन के अंदर आपकी 50 साल की जो मैरिज से रिलेटेड समस्याएं हैं वो सॉल्व हो जाएंगी। ऐसा नहीं है कि झगड़े नहीं होंगे, झगड़े होंगे, लेकिन आपके पास एक हथियार होगा उस झगड़े से निपटने के लिए। हथियार का मतलब ये नहीं है कि कुछ हम बंदूक या पिस्तौल देंगे, हम वो आपको टूल देंगे जिनके ज़रिए आप झगड़ों को सुलझाने में खुद कैपेबल बन जाते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। आप इन वीडियोज़ के लिए समय निकालते हैं, इसके लिए Psycho Guru Rajenderjodhpuria आपका तहे दिल से आभारी हूँ।